हेलो नाजरीन, उम्मीद करता हूँ कि सब खैरियत से होंगे। आज मैं नए टॉपिक के साथ में हाज़िर हुआ हूँ। ये है anjaroot. इसे इंग्लिश में जो है ना एस्ट्रागेलिस सार्कोकोला कहते हैं और फ़ारसी में अंजदक या कठोर भी कहते हैं। अरबी में इसको anjaroot कहते हैं, सिंधी में इसको गोंद कहते हैं, गोन, हिंदी में लानी और इंग्लिश में पाइनर सारकोला राइजिन। और इसको कुछ लोग जो है मांस खोरा के नाम से भी जानते हैं। इसका मिजाज है गर्म खुश्क। कुछ इसका मिजाज गर्म चौथे दर्जे में और खुश्क पहले दर्जे में मानते हैं, और कुछ इसका मिजाज गर्म तीसरे दर्जे में और खुश्क पहले दर्जे में मानते हैं। इसका मुज़िर है आमा के लिए मुज़िर है और मुसले है इसका कतीरा और रोगन बादाम। बदल है इसका अफ्तीमोन, सकमोनिया और एलवा। डोज है इसकी आधा माशा से एक माशा तक। इसकी माहियत जो है ये एक खारदार कांटेदार जो दरख्त होता है दरख्त होता है उसका गोंद होता है। रंग में सुर्खी माइल जर्द होता है, जायका इसका तल्ख होता है। अफ़ाल है इसके मुसिल बलगम है, कासिर रिया है और ज़ख्म सुखाने वाला है, मुहल्लिल है। बदन के दूसरे हिस्सों में जो बलगम है उसको जज्ब करके बाहर निकालता है। इसका जो isteemal Ka tarika है तो वो भी बताऊंगा मैं आपको और किस तरह से इसको इस्तेमाल करते हैं। जो नए व्यूअर्स हैं हमारे, मैं उनसे रिक्वेस्ट करता हूं कि चैनल को सब्सक्राइब करें और video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि ये ज़रूरतमंद तक पहुंच जाए। बहुत से लोग इसके बारे में नहीं जानते हैं, तो इसलिए इसको और बहुत ही बहुत सी दवाइयों में इसका बहुत ही शानदार रिज़ल्ट है। इसका बहुत से नुस्खों में डलता है और अनजान होने की वजह से जो है इसको इस्तेमाल नहीं कर पाते हैं। थोड़ा महंगा भी आता है। इसका इस्तेमाल है अगर किसी की आँख आँख आ रही हैं और आँखों में से पानी आ रहा है और नज़ला है आँखों का, तो इसके लिए इसको गधी का दूध या लड़की जिस माँ के जो है ना शीरख्वार लड़की हो, उस माँ के दूध में इसको मुदब्बर करके और बारीक करके आँखों में लगाएं। आँख का बिल्कुल जाला फूला वगैरह सब ख़त्म हो जाता है, आँख आना ख़त्म हो जाती है। बलगम को खारिज करने के लिए सिकंजबीन के साथ में इसका इस्तेमाल करें। और anjaroot की जड़ जली हुई लें, मोती और मिश्री ये हम वज़न लेकर बारीक पीस कर आँख में लगाने से जाला भी कट जाता है और जो फूला होता है वो भी कट जाता है। जो कान में सर बहती है, कान से मवाद आती है, पीप आती है, उसके लिए इसको पीस कर शहद में मिलाकर और बत्ती बनाकर उसमें भिगो लें और उसको कान में रखें। इंशाअल्लाह दो तीन बार में ही कान की सर मवाद बहनी बंद हो जाएगी। पेट में अल्सर है तो दूसरी अद्वियाओं के साथ में इसका इस्तेमाल कराएं। पेट का अल्सर के लिए बहुत शानदार है और मैदे के लिए जो एच पाइलोरी वगैरह होती है उसके लिए बहुत अच्छा काम करता है। मैं इसका एक नुस्खा बनाता हूँ। मैदे का वरम है, मैदे का दर्द है, इसमें भी बहुत शानदार काम करता है। और दुबले, अगर कोई शख्स दुबला है तो उसको मोटा फरवाई करने में इसका बहुत अच्छा काम है। चेचक के निशान ख़त्म करता है चेहरे पर लगाने से। और इसकी कुछ चीज़ें ध्यान में रखनी है। इसे जो है ना अकेले कभी भी इस्तेमाल ना करें, ये दूसरी दवा अद्वियाओं के साथ ही इसका इस्तेमाल करना चाहिए। जैसे दस्तावर, इसके साथ में दस्तावर लें तो, और किसी मुसले जैसे सिकंजबीन, बहड़, एलवा, निसोत, उश्क या गूगल या तुखम करफस के साथ में मिलाकर इसका इस्तेमाल करें। और एक बात और है, अगर ये कुछ भी नहीं हो तो इसके साथ में जब भी इस्तेमाल करें तो गोंद कीकर ज़रूर इस्तेमाल करें इसके साथ में। और इसको इस्तेमाल करने का जो वो है, इसको कच्चे को इस्तेमाल ना करें, इसको भून कर ही इस्तेमाल करना चाहिए, यानी मुदब्बर करके ही इस्तेमाल करना चाहिए। इसको पहले भून लो और भूनने के बाद में फिर इसको इस्तेमाल करें।
तो दोस्तों, उम्मीद करता हूँ कि video पसंद आई होगी और समझ में भी आई होगी। जो नए व्यूअर्स हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और video को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। मैं इसका एक नुस्खा बनाता हूँ, वो भी आपको जो है ना किसी video में डालूँगा इंशाअल्लाह। दुआ में याद रखें।